तो कि अगे स्टूडेंट्स वेलकम तू इंग्रेस नहीं महामध फैज और मैं आपको एक केमिस्टी का इंपॉर्टन टॉपिक डिसकस करूगा बेसिक कॉंसेप्स ऑफ केमिस्टी तो आज हम देखेंगे यूट एंड मेजरमेंट एक इंपॉर्टन टॉपिक है केमिस्टी के लिए यह नहीं बलके फिजिक्स के लिए भी है अगर आप साइंस को पढ़ना चाहते हैं तो यूनिट एंड मेजरमेंट आपको आना चाहिए यूनिट एंड मेजरमेंट के अंदर दो चीज़े हैं देखें यहां पर यह दो वर्ड्स हैं एक है यूनिट और करने के लिए चीज छोटी है बड़ी है यानि आपको कपड़ा से लाना है तो अगर आपका जो है सूट जो है वो तीन मीटर में आता है तो आप तीन से थोड़ा सा जादा ही लाएंगे मेजर करके लाएंगे अगर आपको मेजरमेंट नहीं आता है तो आप बहुत सारी गल कपड़े को आप तीन मीटर लाए तो किम कैंट तो वह कंपा नंबर और लट क는데 कि यहां पर किसी चीज को मैजर करा जाता है और जल टिस बेसिट isn't वह हॉन उनिटeda करते हैं हम चीजों को मेजर करते हैं एक उन्बैर करने के लिए, so we compare things by measuring them, आपको दो चीज़ों को measure करना है, किसी भी height measure करना है, तो हम generally centimeter में, या feet में, या meter में भी करते हैं, तो वो height हो गई, तो वहाँ पर एक number होता है और एक unit होता है, जैसे किसी की height 6 feet है, तो वहाँ पे 6 जो है वो number है, वो आपको एक average idea दे रहा है, 6, 7, 5, और आगे feet है, feet मतलब unit आपने दे दी, तो आपको एक idea हो जाएगा कि कितना लंबा या कितना छोटा है वो आदमी, तो to measure things we require unit, किसी भी चीज़ को measure करने के लिए, सिर्फ आगे आपने बोल जागे 6, तो वो 6 कोई sense नहीं मनता है, 6 feet है, 6 meter है, 6 centimeter है, तो उसके लिए unit देनी पड बनेगा, नहीं तो कोई sense बनता नहीं, तो comparison is done on the basis of common property, तो हम किसी common property पे compare करते है, वो property ही unit बनती है, और उस unit के base पे हम number देते हैं उसके अदर, तो in general we have 7 types of properties on which we can measure, तो science के अदर हम अभी तक जो है वो 7 basic properties के basis पे हम compare करते हैं, यह 7 basic property क्या है, यह हम देखते हैं अभी, thus we have 7 main units, तो वो 7 basic property जिसके basis पे चीज़ों compare करा जाता है, वही 7 units भी हैं, तो वो 7 units of measurement, यह हमारा main focus रहेगा, 7 basic units of measurement, तो इस 7 basic, या तो हम किसी चीज़ को mass के respect में compare कर सकते हैं, तो पहला हमारा है mass, तो first है हमारा, first unit of measurement क्या है mass, तो या तो हम mass के respect में किसी चीज़ को measure कर रहा हैं, तो हम unit हम देंगे kilogram, आप gram भी दे सकते हैं, लेकिन kilogram जो है, वो SI unit है, वो international unit है, और यही basic unit मानी गई है, तो kilogram, अगर आप mass के base पे किसी चीज़ को compare कर रहे हैं, जैसे, जैसे, आप में कोई एक चीज ली, जैसे, यह box है, यह box है, और इसका जो mass है, यह 5 kg है, और ऐसी दूसरा box है, इसका जो mass है, वो 10 kg है, इसका जो mass है, यह 10 kg है, तो mass के respect में कौन ज़्यादा भारी है, यह B जो box है, यह A box है, और यह जो B box है, बी box ज़्यादा भारी हो गया mass के respect में, तो यहाँ पर 10 जो है, वो नमबर है, 10 जो है, वो एक measuring आपको value बता रहा है कि 10 जो है वो value है और unit क्या है kg किस basis पे compare कर रहे है kg पे base पे compare कर रहे हैं, कभी mass के base पे चीज़ों को compare करना होता ह। तो हम उसके अंदर kg लगाते हैं, कभी अगर आपको length के base पे चीज़ों को compare करना है, length L-E-N-G-T-H length तो length के basic अभी आपको compare करना होता है तो हम meter लगाके हैं उसके अंदर तो length की basic unit क्या है meter हाँ centimeter भी बोल सकते है millimeter भी बोल सकते है उसको भी हम आगे देखेंगे लेकिन यहाँ पर अभी basic unit जो है SI unit जो है वो meter है जैसे यह एक line है और यह दूसरी line है यह A line और यह B line तो अगर यह 4 cm माने और यह 8 cm माने तो कौन सी बड़ी है अब यह से B line जो है वो बड़ी है So B is greater than A But on what basis? किस basis पे? Length के basis पे On the basis of length तो यहाँ length के basis पे Length property पे यह length की unit पे यहाँ पे इनको categorize कर रहे हैं इनको हम compare कर रहे हैं ऐसी luminous intensity हम चीजों को चमक के basis पे भी compare करते हैं क्योंकि जो light है वो हमारे लिए एक important source है बहुत सारी चीजों का अगर light नहीं है आप देख नहीं सकते तो light भी एक sufficient light होना चाहिए जैसे अगर आप मैं देखा हो तो यह जो illuminating substance है ट्यूब लाइट है बल्ब है इनके अंदर एक luminous intensity दी हुई होती है अगर कभी आप packing इसकी देखें तो यह जो आर्कीटेक्स और यह interior जो design होता है वो इस तरीके से design होता है कि घर की जो है एक कमरे की luminous intensity कम से कम इतनी होनी चाहिए एक healthy living के लिए तो luminous intensity आपको चमक कराइटेरिया देता है या on the basis of shining capacity या on the basis of light emitting capacity उसमें हम luminous intensity बोलते हैं तो luminous intensity की unit जो है अगर आप चीजों को चमक के बेस पे categorize कर रहे हैं तो वहाँ आपको luminous intensity देना पड़ेगी तो luminous intensity luminous luminous intensity इसकी जो unit है यह है candle यह important unit है कई बार exam में पूछी हुई है generally हम दिमाग से निकल जाती है क्योंकि यह हमारे day to day life है हम इसको पढ़ते हैं तो आप याद ऐसे करते हैं देखिए candlela, candle का मतलब है candle तो अगर एक candle है अगर एक candle है तो रोशनी कम होगी और जादा candle है तो रोशनी जादा होगी तो candle मतलब candle, candle मतलब रोशनी रोशनी मतलब luminous intensity ऐसे आप कर सकते हैं तो अगर किसी tube light की candlela अगर जादा है तो वो tube light जादा रोशनी आपको दे रहे है अब चीजों को measure करा जाता है मतलब चीज कितनी है जैसे amount चीज कितना है तो उस चीजों को substance की यूनिट है किसी भी चीज को आप ले ले तो अगर उसके moles जादा है तो उसका amount जादा आएगा तो amount of substance इसकी यूनिट है यह mole है amount of substance इसकी यूनिट है यह mole amount of substance amount of substance substance इसकी unit mole ये chemistry में जादा लंबा चलता है पूरी chemistry में mole भी mole घूमता रहता है फिजिक्स में वो नहीं होता तो amount of substance is given in mole अगर कोई आपको बोले के जादा mole चीनी ले जाओ तो इसका मतलब चीनी का जादा amount दिया है उसने या जादा mole पानी ले जाओ तो पानी का जादा amount दिया है अब mole amount of substance है वो solid liquid और gas सब के लिए लगता है किसी भी चीज़ का अगर mole जादा है तो उसका amount जादा हो यह है इसको हम detail में और में पढ़े ने अब जो है अगर आप चीज़ों current के basis पे compare कर रहे हैं तो current की जो unit है वो ह ampere तो current unit of current is ampere जैसे आप देखना के meter पे जो है वो कभी-कभी आपको डिल एंपियर दो एंपियर या switches भी जो है वो high power के जो switches है high application के जो switch है वो जादा ampere के होंगे जैसे geezer का switch है वो 16 ampere AC का जो switch है जो 16 ampere या normal जो switch है वो थोड़े कम ampere के होंगे तो ampere अगर जादा है त current जादा आ रहा है तो current की जो unit है वो ampere है अब time time की जो unit है वो second है time की जो unit है second है तो हम यह जो second इसलिए देते हैं आप आगे जागे पढ़ोगे कि किसी भी चीज को जब measure करा जाता है तो इसमें error होता है तो अगर least count कम होगा तो error भी कम होगा तो generally हम घंटों में नहीं देत होगा physics में भी और chemistry में दोनों में यह पढ़ा जाता है error और least count और इसलिए time जो है वो ज्यादा हमारे लिए important है हम time को बहुत अच्छे से note करना चाहते है इसलिए time की हमें चोड़ी unit adopt कर रहिए that is second अब temperature जो है अगर आप temperature को measure करना चाहें तो temperature की unit जो है यह है temperature की unit Kelvin है तो temperature को हम Kelvin में देते है तो temperature की unit Celsius भी है लेकिन SI unit जो है basic unit जो है वो Kelvin है अब different different unit में क्या relation है वो हम आगे पढ़ेंगे लेकिन अभी के लिए आपके लिए आपके लिए यह है कि seven basic units आपके लिए important है mass एक property है जो हमारे लिए important है length एक property है जो हमारे लिए important है luminous intensity एक property है mole हमारे substance amount of substance हमारे लिए property है current हमारे लिए property है time हमारे लिए property है और temperature हमारे लिए property है अन्दर के जो गोले हैं यह आपको प्रॉपर्टी बता रहा हैं और बाहर के जो यह गोले है यह आपको बता रहा है उस प्रॉपर्टी की यूणिट क्या है तो हमारे apoyo यह इन इंपॉर्टन हे और यह Seven देखते हैं यह basic unit हमारी seven basic units है हमारी जैसे mass इसको हम represent करते हैं M से यह mass का symbol है यह symbol भी fix है यह SI ने fix करके रखा है तो mass को हम M से represent करते हैं और इसकी SI unit जो है वो यह kilogram kg को kg से देंगे आप length जो है वो एक property है इसको हम L से denote करते हैं और length property की SI unit है वो meter है और meter को denote करते है M से time एक property है तो time को represent करा जाता है T से इस time property की जो unit है वो है second और second को represent करते है ends S से अब current एक property है और इसको represent करते है I से इस I current की जो ampere है वो unit है यानि current की unit जो है वो ampere है और इसको capital A से denote करते है आप पो बिल्कुल S ही लिखना है, यूनिट का भी लिखनी है तो बिल्कुल S ही लिखना है, एक अगर आप छोटा नहीं कर सकते, A को capital ही लिखना पड़ेगा, S को ऐसे लिखना पड़ेगा, M को ऐसे लिखना पड़ेगा, तो वो abbreviation जो है वो भी S लिखनी पड़ेगी, temperature एक property है, इसको T से denote करते हैं, और इसकी जो unit है Kelvin, और Kelvin को K से लिखेंगे, capital K से, amount of substance, इसको हम N से लिखते हैं, N से, amount of substance, और इसकी जो unit है ये mole है, और mole को लिखा जाता है, MOL से, अब luminous intensity, luminous intensity एक property है, इसको इस property को indicate करा जाता है IV से, कभी-कभी आप sign देखेंगे IV, आप अगर ब लिखा होता है, IV इतने candela, मतलब luminous intensity इतने candela, तो candela जो है, वो unit है, और इसको CD से लिखा जाता है, CD, तो ये basic unit और उनके abbreviation और उनके units के abbreviation, अब जो है, वो base unit से derived unit बनती है, 7 basic, 7 ही units हम नहीं पढ़ते हैं, हम volume भी पढ़ते हैं, density भी पढ़ते हैं, हम pressure भी पढ़ते हैं, और भी हम कई तरह के force भी पढ़ते हैं, acceleration भी पढ़ते हैं, और भी कई तरह के हम units पढ़ते हैं, तो उन 7 unit के इलावा, 7 unit को छोड़ गए, और 7 unit कौन कौन सी है, mass, kg, mass unit kg, तो इन 7 property को बोल दूँ मैं, mass, इसकी unit kg, length, इसकी unit meter, temperature, इसकी unit Kelvin, luminous intensity, इसकी unit candle, amount of substance, इसकी unit mole, time, इ इन 7 unit हैं, यह basic unit, और इसके अलावा जो unit बनेगी इन से, या इसके अलावा जो unit वो सब derived unit है, मतलब वो इनके derived unit है, इनके derivative हैं यह, जैसे volume, volume basic unit नहीं है, volume किससे बना है, वो length से बना है, यानि meter को 3 by multiply कर दो, length into height into breadth, तो आपको meter cube जो देगा, तो meter cube जो है, वो derived unit है, volume की unit है meter cube, या volume जो है, वो एक derived property है, volume अपने आप में कोई property नहीं, बलकि एक derived property है, length into length into length, जब मिलेगा, ऐसी density जो है, density क्या होता है, mass per unit volume, density क्या होता है, mass per unit volume, m by v, तो dense, अभी आपको बता है, volume खुद में एक derived unit है, तो कभी derived unit अगर use हुई, तो वो खुद itself derived unit होगी, तो mass by volume, य यह हमारा density होता है, अब volume खुद में derived unit है, और यह density जो है, mass by volume, तो यह खुद भी density भी derived unit हो जाएगी, क्योंकि दो unit को मिला के हमने बनाया, ऐसी velocity, velocity क्या है, meter per second, तो यह भी दो unit को मिला के बनाया, यानि length per time, length मैंने लिया है, length मतलब meter, और time हमने second लिया, ऐसी force, force का मतलब mass into acceleration, और acceleration को हम देते हैं, velocity upon second का square, यानि L by T का square, तो यह हमारा यहाँ पर, mass into acceleration, तो यह force की unit भी derived unit है, force भी यह derived property है, ऐसी acceleration, यानि L by T का square, meter per second का square, तो यहाँ पर भी हमने दो unit लिया है, meter लिया है, और second लिया है, तो जो seven basic units है, इसे जो unit बनती है, that is called derived unit, और derived unit बहुत सारी हो सकती है, pressure जो है, pressure की unit, force per unit area, वो भी derived unit है, ऐसी और भी जितने unit है, वो सब derived unit के line, तो यह हमारा derived unit है, अब क्या है, किसी भी चीज़ को जब आप measure करते हैं, तो उसमें एक तो यह देना पड़ता है, कि measure किस base पर करा है, जैसे एक बोक्स है, गञासे, गिए एक box है, अगर है, जैसे. यह बॉक्स है और यह दूसरा बॉक्स है तो अगर मैं बोलूं किसका वाल्यूम जादा होगा तो अब भीत है वाल्यूम के बेस में मैं बोल सकता हूं Volume of A is less than Volume of B यह मैं बोल सकते हो तो क्या mass-based आप मास के बेस पे आप बोल सकते हो यह कौन सा है मास के बेस पे नहीं बोल सकते हो जब तक आप measure नहीं करेंगे तो हो सकता है इसके अंदर लोहा भरा हो और इसके अंदर हवा भरी हो तो तो आपको यूनिट देना पड़ेगा तो हो सकता है इफ मैं बोल सकता हूं इफ ए कंटेन्स आयरन इफ ए कंटेन्स आयरन एक क्या हो तो हम भी बोल सकते हैं मास के रेस्पेक्ट में विट रेस्पेक्ट टू मास ए जो है यह भारी होगा 20 यहां पर मास के रेस्पेक्ट में आपने क्लासिफाई करा है और यहां पर आपने वॉल्म के रेस्पेक्ट में क्लासिफाई करा है तो जब भी हम चीजों को मे बतानी पड़ती है नंबर बताना पड़ता है दूसरा यूनिट बताना पड़ता है यूनिट आपको यह बताता है कि किस बेस पे दोनों का कंपरिजन कर रहा है नंबर यह बताता है कि उस कंपरिजन में रिलेशन क्या है कौन जाधा बड़ा है कौन जाधा चोटा है तो measurement of a property gives a quantity कोई भी चीज आप मेजर करेंगे तो एक quantity देगा quantity जो दो से बनी होती है that is composed of two things number and unit जैसे एक लीटर तो यहां पर एक जो है यह नमबर है और लीटर जो है वो यह नमबर यह बहुत चोटा unit तो आपने fix कर ली अब जो नमबर है वह बहुत चोटा जी हो सकता है बड़ा जी हो सकता है तो नमबर अगर बहुत चोटा है यह बड़ा है तो इसको लिए हम prefix यूज करते हैं if the number is very large or small we can use prefix before the unit for example अगर यह है हमारा 0.0001 मीटर है कोई चीज़ तो इसमें लिखना थोड़ा सा difficult भी है और पढ़ना भी थोड़ा सा difficult है पहले आपको decimal देखना पढ़ेगा फिर zero note करने पढ़ेंगे फिर देखना पढ़ेगा वन गहां पर है तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं या मैं इसमें लिख सकता हूं एक्वल टू पैंडगि मीक्रो मिटर जू हमद्र गिख सकता हम या मैं इस को और च्छोटा करके इसको लिख सकता हूं माइक्रो इसको लिख सकता हूं तो यह जो micron है यह prefix है यह prefix है बढ़ी और बहुत जादा बड़ी और बहुत जादा चोटी unit को indicate करने के लिए हम prefix use कर सकते हैं यह prefix important है क्योंकि आपको जो values मिलेंगी science में chemistry में और physics में numerical solve करने के लिए या एक idea देने के लिए तो वो values जो है वो जनरली prefix में कभी कभी दी जाती है जैसे centimeter, deciliter तो यह देखते हैं prefix कौन-कौन से होते हैं तो यह prefix छोटी unit के लिए अलग होते हैं और बड़ी unit के लिए अलग होते हैं पहले हम देखते हैं छोटी unit अगर unit बहुत छोटी है यानि कोई point one चीज आई point one आया तो point one को हम deci बोलते हैं तो यहाँ पर deci तो हम यह देखते हैं prefix for smaller unit प्रफिक्स for smaller smaller units प्रफिक्स for smaller units अगर छोटी unit है तो यहाँ पर deci feeding medium इति एक भी दस वं वैंवा टेंड one व्याटतं बटी मतलब एक बटा सौ एक October मिली मतलब एक बटा थार भी यहाँ से बटा नहीं करना सीधा पावर में देख लेना arch in 10 आउट इन यहानि कोई चीज जो है वह one उपाउन वन एक दो तीन चार पाजह यह 1 upon 10 की power, 1 upon 10 की power 6 है, तो आपको पता है, जब power नीचे से उपर जाता है, तो minus हो जाता है, sine बदल जाता है, तो क्योंकि नीचे sine positive है, जब यह उपर जाएगा, तो minus हो जाएगा, यह minus हा गया, जब चीज denominator से numerator में जाती है, तो यह 10 के लिए ही है, जब denominator से 10 numerator में चलता है, तो उसकी power जो है negative में चली जाती है, या उसका sine जो हो बदल जाता है, अगर नीचे negative है, तो उपर positive हो जाएगा, नीचे positive है, तो उपर negative हो जाएगा, तो क्योंकि यहाँ पे 10 की power 6 नीचे positive था, जाएगा उपर, तो उपर negative आगया, ऐसी 1 nanometer, तो यह 1 upon 10 की power 9 आएगा, तो यह 9 उपर गया, तो 10 की power minus 9, ऐसी picometer, यानि 1 upon 10 की power 12, तो यह 12 उपर जाएगा, तो minus 12 आगया, ऐसी femto, 1 upon 10 की power 15, यह 15 उपर जाएगा, तो यहाँ पर minus 15 आगया, तो यह आपको याद करनी है, यह important है, जान रहें, देशी मतलब 1 by 10, सेंटी मतलब 1 by 100, मिली मतलब 1 by 1000, माइक्रो मतलब 1 by 10 की power 6, नैनो मतलब 1 by 10 की power 9, पी को मतलब 1 by 10 की power 12, femto मतलब 1 by 10 की power 15, और उपर जाएगा, तो minus में आगया, यानि आप डेशी को बोल सकते हो 10 की power minus 1, सेंटी को बोल सकते हैं टैंगी पाउर माइनस 2 मिली को बोल सकते हैं यह सिर्फ प्रफिक्स है यह किसी भी यूनिट में लग सकते हैं जैसे अगर कोई हमारा जो weight है या mass है weight हमाल लेते हैं weight वैसे weight जो है वो derived unit में आएगा मैं mass ले लेता हूँ किसी चीज़ का जो mass है किसी चीज़ का जो mass है mass अगर है 0.1 gram तो मैं लिख सकता हूँ 1 by 10 gram और इसको लिख सकता हूँ 1 dec gram dec gram यहां जाए 1 dec gram लेकिन अगर यहां पर मैं यह बोल सकता हूँ volume के लिए जैसे volume volume है किसी का 0.1 liter तो मैं इसको बोल सकता हूँ 1 by 10 liter इसको बोल सकता हूँ 1 deciliter deciliter कि मैं यह बोल सकता हूँ तो यहां पर यह जो है यह प्रफिक्स है प्रफिक्स जो है वो सबके लिए same क्योंकि value सबकी same है क्योंकि prefix जाए सिर्फ value को बताएगा अब यह जो प्रफिक्स है किसी भी unit के साथ आप लगा सकते है 1 decigram ही बोल सकते है 1 deciliter ही बोल सकते है 1 decimeter ही बोल सकते है यह बोल सकते है यह जो प्रफिक्स है यह आप किसी भी unit में यूज कर सकते है यह प्रफिक्स सिर्फ एक number बताने के लिए है पर unit जिसकी respect में आप लगाना चाहें वो unit लगा सकते हैं यहाँ पर यह पीको important है पीको क्योंकि जो virus का mass दिया जाता है वो जर्णली पीको gram में दिया जाता है और फेम्टो important है वैसे तो सारी important है लेकिं पीको फेम्टो आपको दिया आता है फेम्टो का मतलब 10 कि पावर मायनस 15 तो nucleus का size है debugee 10 कि पावर मायनस 15 के उसमें दिया जाता 10 कि पावर मायनस 15 meters होता है length में Люб late का size यह यह 10 कि पावर minus 15 में दिया जाता है तो यह हमारी लार्जर यूनिट्स तो लार्जर यूनिट्स के लिए जो प्रफिक्स लगता है वो जैसे पैटा है पैटा का मतलब 10 की पाइब 15 अगर कोई बहुत जादा बड़ी चीज है अब यहां से तो आप याद कर सकता हूं जैसे के भी है जैसे अगर मेरा हजार बाइट है जो हजार बाइट है अगर हजार बाइट है तो हजार को मैं आप्ध्स को लिख सकता हूं जड़े हजार बाइट जो है वह 1 MB, 1 MB, यह लिख सकता है, ऐसी Giga, तो मतलब किलो, मेगा, गीगा, टेरा, और इसके ऊपर होता है Peta, अब पेटा में भी capacity आने लगी है, तो पहले हमारा किलो बाइट में चलता था, 1000 बाइट, फिर हमारा मेगा बाइट में चलने लगा, 10 थो 6 बाइट फिर हमार डिगा बाइट में चल रहा है थेंगी पावर हएट और फिर पैटा यानि यहां से लेके तो वहां तक तीन-थीन के multiple में हैं, तीन-थीन के growth में है, तीन-छे-नौ-बारा-पंद्रा, तो peta, peta भी important है, जैसे computer की speed है, super computer की peta flops में दिया जाता है, तो वहां पर बहुत जादा speed होती है, super computer, peta flops, जैसे terabyte, आप तो computer capacity terabyte मान लगी, ऐसी hecto, hecto, और यह deca, hecto मतलब 100, hecto मतलब 10 की power 2 यानि 100, इस value को hecto बोलते हैं, और सिर्फ 10 को बोलेंगे deca, इसको सिर्फ 10 को deca बोलेंगे, ध्यान रहे, कभी आएगा, peta, giga, mega, kilo, तो o और a वाले, यह बड़ी unit को बताते हैं, और i वाले जो है, milli, centi, dec, यह छोटी unit को बताते हैं, milli, i का मतलब नीचे आ रहा है, i का मतलब नीचे आ रहा है, और a का मतलब बड़ा होगा, तो a, तो यह हमारा बड़ी कड़ी, अब क्या है, unit conversion, आप छोटी unit को बड़ी कड़ी जंदर भी convert कर सकते हैं, जैसे, यहां पर लिखा हुआ है, one millimeter, one millimeter equal to thousand micrometer, अभी कैसे करा है, तो जैसे one millimeter है, one millimeter में हो कह रहा है, thousand micrometer, तो जैसे को एगर बोल देता है, one millimeter, one millimeter, one millimeter, इसमें कितने micrometer हो, कितने micrometer हो, तो देखिए, है क्या, करने का तरीका यह है, तो जो abbreviation दिये हुए है, उनको आपको solve कर लेना है, जैसे, यहां पर milli, milli को मैं खोल नहीं हो, तो milli का मतलब होता है, 10 to power minus 3, जान रहे, milli का मतलब है, 10 to power minus 3, छोटी unit है, milli, तो one into 10 to power minus 3, और आगे meter लिखा है, तो unit क नहीं बदलना है आपको, meter, is equals to, अब यहां पर question mark है, और यह micro है, micro का मतलब होता है, 10 to power minus 6 meter, यह meter, यह है, अब यहां पर आप क्या multiply करें, जो दोनों value बराबर हो जाए, तो यहां पर minus 3 है, तो मतलब क्या होगा, यहां पर क्या multiply करा जाएग, जहां पर multiply करा जाएगा, 3, 10 to power 3, 10 to power 3, into 10 to power minus 6, यह जो multiply होगा, तो यह minus 3 के बराबर आजाए, meter, is equals to, 1 into 10 to power minus 3 meter, meter, या, अब इस दोनों चीज़े value बराबर है, अब वापिस इनको पैक कर देंगे, तो यानि यह चीज़ क्या हो जाएगी, 1 millimeter, 1 millimeter, 1 millimeter, equal to, अब इसको वापिस पैक कर दें, यह micrometer आगया, 10 to power 3 micrometer, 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 अगर हम देखे, तू पृच्टे डिए एक टू अब वन सेंटि मीटर उने सेंटिमीटर उने एक टूוקे टूगा सकॉलड़क जासे कारा जाते पूंए मिली मीटर और मिली मीटर एक हो जितdependent मारक बना है उद्स度र ये आपको solve करना है जैसे यह अब cent को खोल लेते हैं cent का मतलब होएगा one cent को खोल लेते हैं cent का मतलब है one by hundred यानि one into ten की power minus two meter mζ 2-3 Скुल लेते हैं माइन स !! मीटर अब यहां पर क्या मिल्टिप्लाइ करना है जिसे बराबर हो जाए है तो यहां पर क्या मैल्टिप्ला यहां तो यहां पर 10 जो मल्टिप्लाइगा या नहीं के 10 इन्टू 10 गी पावर माइनस 3 मीटर की मिटर कम सुधा इस तू ट्री पावर माइनस 2 मीटर मीटर कर दें जाना यहांद 10 का यहीं सूधीर पावर माइनस 2 मीटर इक अगॉज कि थो मीटर मानने मिलीनियू और यहां पर multiply आजागा 10 यह 10 multiply आजा तो 1 centimeter equal to 10 mm यह हमने solve कर लिया तो ऐसे करके आप different different values को solve कर सकते हैं जैसे एक और देख लेते हैं इसके अंदर यानू के यह है जैसे मैं आपको बोलू कि 1 nanometer 1 nanometer 1 nanometer को convert करना है आपको how much micrometer micrometer so 1 nanometer तो यहां पर आपको solve कर लेना यह nanometer है तो nano का मतलब होता है 10गी पावर माइनस 9 1 into 10गी पावर माइनस 9 meter is equal to micro को वापिस आपको खोल लेना है 10गी पावर माइनस 6 meter तो यहां पर क्या multiply हो जाएगा 10गी पावर माइनस 9 के बराबर आजा है तो यहां पर आजाएगा 10गी पावर माइनस 3 into 10गी पावर माइनस 6 meter meter is equals to 1 into 10गी पावर माइनस 9 meter meter अब इनको वापिस पैक कर देते है यह आजाएगा नेनो मीटर 1 नेनो मीटर 1 नेनो मीटर मीटर is equals to 10ग पावर माइनस 3 माइक्रो मीटर माइक्रो मीटर को यूनिट कन्वरजन के अंदर यह चीज़ इंपोर्टन है यह आपको धान रखना है तो आज के लिए इतना ही आगे अपने नेक्स लेक्चर में इसका ही एक फर्दर सब टॉपिक देखेंगे तो थांक्यू आप गुड़ देखेंगे